Noblest का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Noblest का अर्थ होता है जो सबसे ज़्यादा नोबल हो उसे हम Noblest कहते हैं, यानी कि नोबल का superlative adjective होता है Noblest. और नोबल का अर्थ होता है उच्च, ईमानदार, साहसी, परोपकारी, शानदार, श्रेष्ठ, महान, ऊंचा, कुलीन, प्रशंसनीय या भव्य। तो जो सबसे ज़्यादा नोबल होता है, यानी कि जो सबसे ज़्यादा ईमानदार होता है, सबसे ज़्यादा उच्च होता है या सबसे ज़्यादा भव्य होता है, उसे हम Noblest कहते हैं। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि वह अपने समय के सबसे कुलीन व्यक्ति थे, तो आप कहेंगे he was the noblest personage of his time, he was the noblest personage of his time. या अगर आप ये कहना चाहें कि यहाँ के नौजवान श्रेष्ठतम आदर्शों के लिए संघर्ष कर रहे थे, तो आप कहेंगे here were young people striving for the noblest ideals.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।